आज बनने जा रहा है स्वादिष्ट पोहा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये आपको बहुत पसंद आएगा। चाहे आप इसको सवेरे नाश्ते में एंजॉय करें या आप इसको टी टाइम में एंजॉय करें। अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन सामान की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने चूरा ले लिया है। चूरे को हम पहले अच्छे से धो लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने चूरे को एक बार धो लिया है। एक बार मैं इसको और धो लूँगी। चूरे को हमें अच्छे से दो बार धो लेना चाहिए। जो इसमें स्टार्च वगैरह होता है वो भी निकल जाता है और जो इसमें गंदगी वगैरह होती है वो भी इसमें निकल जाती है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने चूरे को अच्छे से धो लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो हम चूरे को जब भी धोएँगे तो बस हमको उसको पाँच से छः मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखना है। जितने में ही हमने चूरा धोया उतने में ही अच्छे से फूल जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना खिला खिला हमारा पाँच मिनट के बाद पोहा रेडी हो गया है। तो यकीन मानिए हमें इसको भिगोने विगोने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये वैसे ही इतना अच्छे से सोख हो जाता है धोने से ही। तो देखिए कितना खिला खिला हमारा रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले तेल गरम होने के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें मूंगफली रोस्ट करने के लिए डाल दूँगी। आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में भी मूंगफली ले सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा पोहा बना रही हूँ तो उसमें इतनी क्वांटिटी काफ़ी है। तो सबसे पहले हमने इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। हमें इतना रोस्ट करना है कि मूंगफली खाने में क्रंची हो जाए। तो उसको चलाते रहेंगे, फ्लेम को लो ही रखेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने इसको अच्छे से भून लिया है, मूंगफली हमारी चिटक गई है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से मूंगफलियाँ रोस्ट हो गई हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे काली वाली राई। अगर आपके पास ये नहीं है तो छोटी वाली जो सरसों आती है ना, बनारसी वाली, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन करी लीव्स ले ली हैं, उसको भी हम इसमें अच्छे से तड़कने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। आप चाहें तो प्याज को लंबा लंबा भी काट के यहाँ पे डाल सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे डाल रही हूँ, वो आपकी मर्ज़ी है, आप जैसे भी इसमें प्याज डाल दें। तो प्याज को हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। बिल्कुल हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा ही हमें इसको सौटे करना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो बस यहाँ पे मैं थोड़ी सी हल्दी ऐड करूँगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने हल्दी को ऐड कर दिया। अब हम इसमें डाल देंगे चूरा। मेरा चूरा डालने से ही आपको पता चल रहा होगा कि कितना खिला खिला हमारा चूरा सोख होके हो गया है। बिल्कुल भी हमें इसको भिगो के रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हम इसको मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे मिर्च वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ऐड की है तो मैं लाल मिर्च नहीं ऐड कर रही हूँ। बाकी अगर आप इसमें मसाले पसंद करते हैं तो आप वो भी इस स्टेज पे डाल सकते हैं। लेकिन आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी पोहा, तो हम इसको मसाले इसमें नहीं ऐड करेंगे। तो बस यहाँ पे मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी। इस स्टेज पे हम यहाँ पे चीनी ऐड कर देंगे। तो जिस हिसाब से आप खट्टा मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से आप चीनी डालें। तो मैंने बड़ी एक चम्मच चीनी ली थी तो उसमें से भी मैंने थोड़ी सी बचा ली है। तो हम चीनी और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे भी पोहे में मसाले बहुत ही कम जाते हैं, जितना आप इसमें कम मसाला डालेंगे उतना ही पोहा हमारा बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। अगर आपके पास नींबू ना हो तो आप यहाँ पे सीट्रिक एसिड को पानी में घोल के इसमें डाल सकते हैं। एक दो चम्मच पानी ले लीजिए, उसमें सीट्रिक एसिड डाल घोल के आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको कर दिया है कवर। कवर करने से जो चीनी और नमक है वो अच्छे से इसमें डिज़ोल्व हो जाएगा और पोहा भी हमारा अच्छा खिला खिला बनेगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने इसको पका लिया था। अब देखिए कितना खिला खिला हमारा पोहा बन के रेडी हो गया है और चीनी और नमक भी इसमें अच्छे से मिल गया है। तो हम एक बार इसको चला लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कितना खिला खिला हमारा पोहा बना है। बिल्कुल भी ये मैसी नहीं हुआ है। तो इस स्टेज पे मैं डाल दूँगी नींबू का रस। फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। फ्लेम को बंद करके ही आप इसमें नींबू ऐड करें। अगर आप चालू फ्लेम में ही नींबू डालेंगे तो नींबू थोड़ा सा कड़वा हो सकता है। तो इसीलिए हमेशा नींबू को जब आप फ्लेम बंद कर दें तभी हमें इसमें ऐड करना है। तो अब हमने नींबू को इसमें डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, खट्टा मीठा हमारा पोहा बनके हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चलाते हुए। तो देखिए कितना खिला खिला हमारा पोहा बन के रेडी हुआ है। जब भी आपका मन करे तो आप इसको झटपट बना के रेडी कर सकते हैं। तो अब मैं इसको कर लूँगी सर्व। तो आपको देखने में ही ये बहुत ही अच्छा लग रहा होगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जितना ये देखने में अच्छा लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो बिना किसी तामझाम के आप मिनटों में पोहा बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमने मूंगफली को रोस्ट करके ले लिया था उसको ऊपर से हम डाल देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने मूंगफली के दानों को इसमें अच्छे से कर दिया है गार्निश।
और रख देंगे इसमें नींबू का स्लाइस। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा खट्टा मीठा पोहा झटपट बन के रेडी हो गया है। आप कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा। तो मैं आपको इसको दिखाती हूँ, एक एक दाना इसका अलग-अलग है। तो आप इसको जब भी बनाएं तो आप अपने अनुभव मेरे साथ शेयर ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और जब आपने इसको बना के खाया तो आपको ये खाने में कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।